हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to C S C circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे यूपी UPSC 2020 test series, ठीक है। और ये mains की टेस्ट सीरीज है जो Vision IAS की होती है, ठीक है। उसके ये टेस्ट नंबर फोर है, ये इकोनॉमी का टेस्ट चल रहा है जीएस का। और ये आपको जीएस का जो mains का पेपर होता है जीएस थ्री में आपको ये देखने का मिलता है, पार्ट जो इकोनॉमी का होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इन्वायरमेंट होता है, इकोनॉमी होती है, साइंस एंड टेक होता है, ये मतलब इसमें इंक्लूड होता है। ये जीएस थर्ड जो पेपर होता है उसी का पार्ट है, ठीक है। तो इसमें दो क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिए थे, क्योंकि कल ज़्यादा मुझे टाइम नहीं मिला था, इसीलिए मैंने दो ही क्वेश्चन डिस्कस किए थे। आज हम इसमें आठ या नौ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे पूरे पूरे, ठीक है, ताकि जो है अगला जो है दो ही वीडियो में ये हमारा कंसाइज हो जाए, ठीक है। और इसका इसका अगर pdf चाहिए आप लोगों को तो आप लोग Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको इसका pdf भी मिल जाएगा। तो इसमें देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड को। तो इसमें कहा गया है कि विगत तीन दशकों के दौरान जोतों के औसत आकार में निरंतर गिरावट की प्रवृत्ति देखी गई है। भूमि के विखंडन के कारण किसानों को किन चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, इस संबंध में क्या किया जाने की आवश्यकता है। तो ये जो किसानों की समस्याओं के बारे में है, क्योंकि ये भू जोतों का आकार में गिरावट होती जा रही है वर्तमान में, ये क्यों हो रही है, क्या कारण इनके हैं और इनसे कैसे कैसे सुझाव दिया जाए। तो ये मतलब भूमि के विखंडन के कारण किसानों में समक्ष विद्यमान चुनौतियाँ कौन-कौन सी हैं और विद्यमान जो चुनौतियों को हल करने के लिए कुछ सुझाव दीजिए, ठीक है। इस प्रकार सरकार द्वारा किए गए कुछ कदमों पर भी चर्चा कीजिए कि सरकार ने इसके लिए क्या-क्या किया है अभी तक, ठीक है। तो इस पे भी हमको थोड़ा-थोड़ा डिस्कस करना है ताकि हम जो है हर एक चीज़, हर एक पहलू को इंक्लूड करते हुए हम आंसर को देते हैं, ठीक है। तो हमारा बहुत ही अच्छा आंसर हो जाता है। तो अगर हम बात करें कृषि संगणना 2015-16 के अनुसार परिचालन जोतों का औसत आकार वर्ष 2010 के ग्यारह, दो हज़ार दस और ग्यारह के 1.15 जो हेक्टेयर के आकार की तुलना में वर्ष 15-16 में घटकर 1.08 हेक्टेयर हो गया है। वर्तमान में लघु और सीमांत जोतों जो मतलब दो हेक्टेयर से कम होते हैं, कुल जो आ, देखो सीमांत कौन होते हैं जो मतलब देखने को मिलता है एक हेक्टेयर से कम होती है जिनकी लैंड, और जो ये मतलब लघु होते हैं ये दो हेक्टेयर से कम होती है जिनकी भूमि, ठीक है, दो हेक्टेयर तक। तो इसमें देखने को मिलता है कि कुल भू जोतों का 86 प्रतिशत है, मतलब सीमांत और लघु जोतों का 86% है, जबकि बृहद जोतों का यानी 10 हेक्टेयर से जो आ, कम वाले हैं, ठीक है, 10 हेक्टेयर या इससे कम वाले, तो इनमें केवल 0.57% है। तो मतलब देख रहे हो बृहद जोत कितना कम है हमारा और कितना ज़्यादा है लघु और सीमांत क्षेत्र, ठीक है। ये कृषि संगणना जो है 15-16 के परिप्रेक्ष्य में जो है पंद्रह और 2010-11 में जो मतलब ये हुआ था उसमें कितना घटा है, ठीक है। तो इस प्रकार ये रही है, ठीक है, प्रतिशत रहा है। तो उच्च जनसंख्या दबाव, संयुक्त परिवार व्यवस्था में गिरावट, बढ़ती ऋणग्रस्तता और अन्य उपयोगों के लिए कृषि उपयोगों कृषि भूमि का रूपांतरण हुआ है। इस विखंडन हेतु उत्तरदायी प्रमुख जो उत्तरदायी कुछ प्रमुख कारण हैं, कौन कौन से हैं? तो देखो इसमें कौन कौन से कारण हैं, तो देखो इसमें देखने को मिलेगा, देखो ये जोत का आकार दिया है कि किस तरह हमारा घटता जा रहा है, ठीक है। तो ये है, तो विखंडन के कौन से मतलब समझ कारण यही मतलब आपको देखने का है कि average size operation hectare hold landing पर डिफरेंट डिफ़िकल्ट होता है। तो इसमें कौन कौन सी चुनौतियां हैं, तो देखो चुनौतियों की अगर हम बात करें तो भूमि के विखंडन के कारण किसानों के समक्ष विद्यमान चुनौतियां हैं हमारी अल्प उत्पादकता, मतलब उत्पादन में लघु खंडित भू जोतो भू जोतें निर्वहन कृषि के लिए उपयुक्त हैं, जिसमें किसानों किसान सदियों पुरानी श्रम गहन तकनीकी का उपयोग करने हेतु बाध्य होते हैं। इससे भूमि की उत्पादकता घटती है। इसके प्रतिफल में उत्पादकता में वृद्धि के लिए निवेश भी निवेश में भी कमी आती है। आधुनिक आधुनिकीकरण में कठिनाइयाँ की बृहत्तर जो कृषि पद्धतियाँ, उदाहरणार्थ जैसे कि मतलब उदाहरण के रूप में हम देख सकते हैं कि जैसे ट्रैक्टर हो गया, सूक्ष्म सिंचाई तकनीकी आदि का उपयोग लघु भू जोतों के लिए अलाभकारी होता है, क्योंकि इसमें खर्च ज़्यादा होता है। तो ये लघु जोतकार जो होते हैं, ठीक है, ये लोग इतना एफोर्ड खर्चा नहीं कर पाते हैं। और भूमि का व्यर्थ उपयोग, तो सीमाओं के निर्धारण और बाड़ लगाने में भूमि का व्यर्थ उपयोग में वृद्धि हुई है, क्योंकि जब पहले जैसे एक ये पूरा हेक्टेयर था, ठीक है, अब एक परिवार में चार भाई हुए तो चार पार्टों में डिवाइड हो गया, तो ये जो मेड़े पड़ गई, ठीक है, ये बाड़े पड़ गई, मेड़े पड़ गई, तो चार पार्टों में, तो ये इस इनका भी एक मतलब स्थान होता है कि इनमें देखने को मिलता है कि यहाँ पे इनमें भी वृद्धि हुई है, ठीक है, जिससे जो है जोतों का आकार जो कुल उत्पादक क्षेत्र है उसमें कमी आई है। और ऋणग्रस्तता, तो आर्थिक सर्वेक्षण पंद्रह आर्थिक सर्वेक्षण जो हुआ है सोलह सत्रह के अनुसार ऋणग्रस्तता और भूजोत के आकार के मध्य एक व्युत्क्रम संबंध विद्यमान है। बिहार और पश्चिम बंगाल में सीमांत भूजोतों वाले 80% से अधिक परिवार ऋणग्रस्त हैं, कि मतलब वो अपने ऋण से परेशान हैं, उनको कैसे उनका निवारण हो सके उसका उनको कोई उपाय नहीं मिल रहा है, क्योंकि प्रोडक्शन कम होता है और जो वो ऋण ले रखे हैं फसलों को उगाने के लिए उनको वो चुकता नहीं कर पाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि सीमाओं पर विवाद, तो लघु खंडित भूमि सीमा विवाद से संबंधित शिकायतों के प्रमुख कारणों में से एक है। तो ये जो मतलब अब ये चार जैसे ये पहले ये पहले दो पार्टों में डिवाइड था, अब चार पार्टों में हो गया। तो ये लोग इनका सीमा विवाद, इनका सीमा विवाद और इनसे इनका सीमा विवाद, तो ये बहुत ज़्यादा इनकी वृद्धि हुई है सीमा विवादों की, ठीक है। तो ये भी एक कारण रहा है इसमें, ठीक है, जो हमको उनकी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। अतः इसे अतः इसे इससे किसान उत्पादन जोखिम, जलवायु संबंधी जोखिम, मूल्य जोखिम, ऋण जोखिम, बाजार जोखिम और नीतिगत जोखिम सहित सभी प्रकार के कृषिगत जोखिमों से ग्रसित हो जाते हैं। इन मुद्दों के समाधान हेतु तो निम्नलिखित उपाय किए जा सकते हैं। भू जो जोतों का समय समेकन यानी भूमि के पट्टे को प्रोत्साहित कर पट्टेदारी की भूधृति की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए और लघु भूमियों हेतु लैंड पूलिंग यानी भूमि समायोजन को बढ़ावा देकर भूमि जोतों को समेकित किया जा सकता है, ठीक है। और जो ये सामूहिक खेती को प्रोत्साहित करके तो लघु किसानों को सहकारी खेती करने के लिए प्रोत्साहित किया जा सकता है। उदाहरण के लिए जैसे किसान उत्पादक संगठन एफपीओ जैसे संगठन के गठन के माध्यम से, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारा कि खेती की आर्थिक, जो खेतों की आर्थिक व्यवहार्यता है, जैसे कि मतलब मूल्य, उच्च मूल्य वाली फसलों के माध्यम से मिश्रित खेती, सहकारी खेती, फसल विविधीकरण को बढ़ावा देकर लघु जोतों वाले खेतों की आर्थिक व्यवहार्यता में सुधार किया जा सकता है, ठीक है। और खेतों का स्पष्ट सीमांकन, तो खेत की सीमाओं और स्वामित्व अधिकार पर अधिक स्पष्टता लाने के लिए भूमि रिकॉर्ड के लिए भूमि रिकॉर्ड के डिजिटलीकरण और आधुनिकीकरण को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। और खेतों पर दबाव कम करने के लिए हमको क्या करना चाहिए, जो ग्रामीण प्रवासियों को आकर्षित करने और जो गैर कृषि गतिविधियों को बढ़ावा देने आदि हेतु शहरी विकास के माध्यम से वैकल्पिक आर्थिक अवसर प्रदान करके भूमि मानव के अनुपात में सुधार किया जा सकता है, ठीक है। तो इन अगर इन सब कामों को कर लें तो किसानों की मतलब जो ये भूमि का जोत का जो आकार घट रहा है, इसको एक हद तक सीमित भी किया जा सकता है और इसके साथ साथ हमारी उत्पादकता भी मतलब बढ़ सकती है, ठीक है, उत्पादन भी बढ़ सकता है। तो आदर्श अनुबंध कृषि अधिनियम 2018 खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों को बढ़ावा देने, कम लागत वाली कृषि तकनीकों को अपनाने जैसे कुछ कदमों के द्वारा भारत में लघु भूजोतों के कारण होने वाली समस्याओं का समाधान किया जा रहा है, ठीक है। तो ये सरकार का एक इनिशिएटिव है, इन्होंने लिया है, ठीक है। तो इस प्रकार हमने ये पूरा डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट है हमारा कि लचीली, नेक्स्ट है हमारा लचीली और स्थिर विनिमय दर प्रणाली के मध्य अंतर स्पष्ट करते हुए समझाइए कि लचीली विनिमय दर प्रणाली के अंतर्गत विनिमय दर कैसे निर्धारित होती है। मतलब आ, ये लचीली विनिमय दर और स्थिर विनिमय दर के बारे में, लचीली मतलब जो बदलती रहती है, ठीक है, जिसको बदला जा सकता है, और स्थिर रहती है कि वो सभी दरों पर मतलब स्थिर रहेगी, उसमें कोई मतलब उस दर में बदलाव नहीं होता है। तो हमको विनिमय दर को परिभाषित करते हुए हमको परिभाषित करना है, ठीक है, कि क्या होती है विनिमय दर और लचीली और विनिमय दर में क्या अंतर है, ठीक है। और इस एक लचीली विनिमय दर प्रणाली के अंतर्गत विनिमय दर किस प्रकार निर्धारित होती है, तो इन सब चीज़ों को हमको ब्रीफ में डिस्कस करना है थोड़ा थोड़ा, ठीक है, ताकि हमारा पूरा कंप्लीट क्वेश्चन हो जाए, ठीक है। तो ये हमारा जैसे किसी मुद्रा का अन्य मुद्राओं के सापेक्ष मूल्य विनिमय दर के रूप में वर्णित किया जाता है। जैसे हमारी भारतीय रुपया है, ठीक है, और जो हम इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करते हैं तो ये हम जो करते हैं किसमें है कि जो हमारा डॉलर होता उसमें करते हैं, तो उस आधार पर हम उसकी कीमत लगाते हैं और फिर उसके बाद पेमेंट करते हैं उसको, ठीक है। तो मतलब किसी मुद्रा का अन्य मुद्राओं के सापेक्ष सापेक्ष मूल्य विनिमय दर के रूप में वर्गीकृत किया जाता है, ठीक है। और ये सामान्यतः विनिमय दर को निर्धारित करने के लिए दो प्रकार की व्यवस्थाएं हैं, स्थिर विनिमय दर प्रणाली है और एक लचीली विनिमय दर प्रणाली है। तो दो प्रणालियों को अपनाया जाता है। अब दोनों के मध्य अंतर क्या है, तो स्थिर दर विनिमय दर प्रणाली की अगर हम बात करें तो इसमें मुद्रा की ऐसी विनिमय दर होती है जो किसी निश्चित स्तर पर अमेरिकी डॉलर या जो स्वर्ण जैसे कुछ मापदंडों के आधार पर निर्धारित की जाती है या कभी-कभी ही समायोजित की जाती है। जबकि लचीली जो फ्लेक्सिबल जो या फ्लोटिंग विनिमय दर होती है, ऐसी विनिमय दर होती है जिसे विदेशी मुद्रा बाजार में मांग और आपूर्ति के कारकों पर निर्धारित किया जाता है। तो जैसे मतलब जिस चीज़ की, जिस वस्तु की जो जितनी डिमांड होगी उसी के आधार पर उसमें परिवर्तन होता रहता है, इसीलिए इसको जो है फ्लेक्सिबल या लचीली बोला जाता है, ठीक है। और स्थिर दर सरकार या केंद्रीय बैंक द्वारा निर्धारित की जाती है और उसे उसे उसी स्तर पर बनाए रखा जाता है, परंतु लचीली प्रणाली में केंद्रीय विनिमय दर के स्तर को प्रत्यक्षता प्रभावित करने हेतु तो कोई उपाय नहीं है, ठीक है। तो ये इसके लिए कोई हमारा केंद्रीय बैंक इसका कोई मतलब प्रोविज़न नहीं करता है। और स्थिर विनिमय दर व्यवस्था में अस्थिरता और उतार चढ़ाव की संभावना कम होती है तथा सामान्यतः या शहरी सरकारी नीति में निरंतर सरकारी नीति में परिवर्तन पर निर्भर रहती है, जबकि लचीली विनिमय दर व्यवस्था के तहत मुद्रा अस्थिरता और उच्च उतार चढ़ाव के प्रति अति संवेदनशील होती है, क्योंकि यह दिन प्रतिदिन की बाजार परिस्थितियों पर निर्भर करती है, ठीक है। तो इस प्रकार ये स्थिर स्थिर व्यवस्था में विनिमय दर में परिवर्तन को अवमूल्यन या पुनर्मूल्यन के रूप में जाना जाता है, जबकि लचीली व्यवस्था को इसे मूल्य ह्रास या मूल्य वृद्धि के रूप में जाना जाता है। ठीक है, तो ये हमारी दोनों विनिमय दर प्रणाली थी। और एक लचीली विनिमय दर प्रणाली के तहत विनिमय दर का निर्धारण कैसे होता है, तो भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के मॉडल के उदाहरण से एक लचीली विनिमय दर प्रणाली में विनिमय दर की निर्धारण की प्रक्रिया को समझाया जा सकता है, मतलब ऐसे समझा जा सकता है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे लचीली विनिमय दर प्रणाली के तहत विनिमय की ये संतुलनकारी दर विदेशी मुद्रा की मांग और आपूर्ति के कारकों को निर्धारित की कारकों द्वारा निर्धारित की जाती है और वस्तुओं और सेवाओं के आयात करने और विदेशों में विदेश में वित्तीय संपत्ति खरीदने तथा उपहार या अनुदान आदि भेजने के लिए विदेशी मुद्रा मांग की मांग सृजित होती है। यह विनिमय दर के साथ प्रतिलोमत प्रतिलोमता संबंधित होती है, अर्थात जैसे विनिमय दर उच्च होने पर प्रति इकाई डॉलर के आवश्यक रुपए की मात्रा उच्च होगी तो विनिमय दर कम होने पर यह आवश्यकता कम होगी। इसलिए विनिमय दर के लिए अलेखित वक्र नीचे की ओर गिरावट की प्रवृत्ति को दर्शाता है। तो इसमें क्या होता है कि जैसे अब डॉलर की जब ज़्यादा डिमांड हो जाएगी, ठीक है, जैसे रुपए की डिमांड कम है, डॉलर की ज़्यादा है, तो डॉलर का जैसे क्या होता है कि डॉलर में मान लो कि एक डॉलर कितने इस समय मिल रहा है सत्तर रुपये में, तो किसी चीज़ को ख़रीदने के लिए हमको कितने सत्तर रुपये देने पड़ेंगे एक एक वस्तु को ख़रीदने के लिए, अगर वो एक डॉलर की है। तो इसी इसी को यही मतलब परिवर्तन होता रहता है। कभी कभी क्या होता है कि मतलब डॉलर की वैल्यू घट जाती है, जब उसकी डिमांड कम हो जाती है डॉलर की थी, तो यही एक सत्तर रुपये है, ये साठ रुपये पे आ जाएगा, ठीक है। एक डॉलर हमको साठ रुपये में मिलेगा, तो कोई वस्तु हम खरीदेंगे तो एक डॉलर की अगर वो है तो उसके लिए हमको साठ रुपये ही पे करने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार हम जो है मतलब इस विनिमय दर का इसमें बात की जा रही है। और इसी प्रकार अगर घरेलू वस्तुओं के निर्यात और विदेशी पर्यटकों के आगमन, प्रत्यक्ष निवेश करने वाली विदेशी निवेशक निवेशकों और प्रेषक जो होते हैं आदि के कारण विदेशी मुद्रा की आपूर्ति में वृद्धि होती है और विदेशी मुद्रा की आपूर्ति विनिमय दर के साथ प्रत्यक्षतः परिवर्तित होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एक उच्च विनिमय दर प्रति इकाई मुद्रा के रूप में अधिक रुपए अर्जित करती है। इससे निर्यातकों की लाभप्रद लाभ मतलब उनका बढ़ता है और इसलिए विनिमय दर के सापेक्ष खींचा गया आपूर्ति वक्र आगे की ओर झुक जाता, झुका हुआ है, ठीक है। तो ये जो लचीली विनिमय दर प्रणाली भुगतान संतुलन में किसी भी प्रकार के संतुलन का स्वतः निवारण कर देती है, अर्थात इसका अर्थ है यह है कि भुगतान संतुलन में कोई भी कमी या अधिशेष स्वचालित रूप से विनिमय दर के एक संतुलन मूल्य की ओर अग्रसरित करता है, ठीक है, और जिससे विदेशी मुद्रा की मांग और आपूर्ति में पुनः पुनः समान हो जाती, सॉरी। उदाहरण उदाहरण के लिए अगर हम बात करें तो यदि किसी अर्थव्यवस्था में घाटे की स्थिति उत्पन्न होती है, अर्थात आयात में निर्यात की तुलना में अधिक वृद्धि होती है, तो विदेशी मुद्रा के अतिरिक्त मांग सृजित होगी। इस प्रकार मांग से विदेशी मुद्रा का अधिमूल्यन जबकि अधिमूल्यन होगा, जबकि घरेलू मुद्रा का मूल्य ह्रास होगा। अर्थात इसका मतलब यह है कि आयात महंगे हो जाएंगे और निर्यात से ज़्यादा लाभ हमको मिलेगा। तो विदेशी मुद्राओं की की मांग की मात्रा कम हो जाएगी और मात्रा की आपूर्ति में घटा घाटा समाप्त हो जाए होने तक वृद्धि जारी रहेगी। इस स्थिति में विनिमय दर का एक नया उच्चतर संतुलन मूल्य प्राप्त होगा। इसी प्रकार अगर भुगतान संतुलन में अधिशेष यानी घरेलू मुद्रा को अधिमूल्यन की ओर ले जाता है, फलतः निर्यात में गिरावट होती है और तथा जब तक विनिमय दर के नए निचले संतुलन मूल्य पर अधिशेष समाप्त नहीं हो जाता तब तक आयात में वृद्धि होती रहती है। ठीक है, तो इस प्रकार हम इसको समझ सकते हैं। तो ये उत्तर में दिए गए जो ये विदेशी जो उत्तर में दिया गया है विदेशी मुद्रा मूल्यन सॉरी विदेशी मुद्रा विनिमय दर की अतिरिक्त मांग का वक्र विदेशी मुद्रा की मांग में वृद्धि के कारण डीडी मतलब डिमांड और डिमांड वन डिमांड और डिमांड वन की ओर स्थानांतरित हो जाता है। वर्तमान संतुलन दर में आर ओ पर ई ओ की सीमा का विदेशी मुद्रा की अधिक मांग से घरेलू मुद्रा अर्थात रुपए का मूल्य ह्रास होगा और जो भारत में डॉलर की अधिक जो भारत में जो डॉलर की मांग है अधिक होगी, जिसकी अब अमेरिका अधिक कीमत पर आपूर्ति करेगा। ऐसे में विनिमय दर बाजार नए उच्चतर जो संतुलन मूल्य ई वन पर एक्सपोर्ट वन पर स्वतः स्थापित हो जाएगा, जिसके अनुरूप नई जो विनिमय दर आर वन प्रचलित जो जो दर है आर वन प्रचलित हो, होती है। ठीक है, इस प्रकार अगर हम बात करें तो विदेशी मुद्रा की आपूर्ति में वृद्धि आपूर्ति वक्र एस एस यानी सप्लाई और सप्लाई वन पर स्थानांतरित हो जाएगा और ये जो जो आर ज़ीरो पर ई ज़ीरो एल की सीमा तक विदेशी मुद्रा की आपूर्ति से भी भारतीय रुपए का अधिमूल्यन होगा, अर्थात विनिमय दर में कमी आएगी। ऐसे में विनिमय दर बाजार विनिमय दर बाजार एक निम्नवर्ती नवीन संतुलन मूल्य ई टू के लिए स्वतः सुधार करेगा, जिसके अनुरूप नई विनिमय दर are to प्रचलित होगी। ठीक है, तो इस प्रकार ये हमारा मतलब पूरा है, ये जो ये डिस्कशन किया गया है, ये जो पैराग्राफ दिखा रहा है, ठीक है, ये वाला पैराग्राफ सप्लाई वन और सप्लाई टू को दिखा रहा है। ये ये डिमांड वन को डिमांड टू की तरफ जो है शिफ्ट कर रहा है, डिमांड है और ये डिमांड टू की तरफ शिफ्ट कर रहा है। ठीक है, एक्सपोर्ट है और ये मतलब ये इस इनको मतलब इसको ये दर्शा रहा है जो नीचे ये हमने डिस्कस किया है ये सब, ठीक है। ये तीन पॉइंटों में जो डिस्कस किया है, ठीक है। तो इस प्रकार ये हमारा आंसर हो गया। इसमें बहुत ज़्यादा लिखा है, इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस हमको पैराग्राफ बना के और थोड़ा सा डिस्कस कर देना है, बस इतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, चर्चा कीजिए कि भारत में उपयुक्त भूमि पट्टा कानूनों के अधि अधिनियमन को प्रभावित जो प्राथमिकता क्यों दी जाती है। तो जो अधिनियमन को प्राथमिकता दी जाती है इसके बारे में हमको बताना है। तो भारत में भूमि सुधार के उद्देश्यों पर संक्षिप्त जो पृष्ठभूमि है उसको बताना है कि क्या पहले की रही है और उसका उद्देश्य पूरा करने के लिए क्या-क्या मतलब चुनौतियां हैं उनको हमको सामना करना है, उनको बताना है। और इनके लिए उपयुक्त जो भूमि पट्टेदारी कानून के ढांचे के लाभों का वर्णन कीजिए कि इनसे हमको क्या-क्या लाभ हो सकता है, कैसे हम इनको मतलब करेंगे और इनका क्या मतलब निष्कर्ष रहा, इसके आधार पर हमको अपना एक अच्छा सा आंसर लिख देना है, ठीक है। तो इसमें कहा गया है कि भारत में भूमि सुधारों के अंतर्गत कृषि प्रणाली के भीतर मौजूद सभी प्रकार के शोषण और सामाजिक अन्याय को समाप्त करने और काश्तकारों को सुरक्षित सुरक्षा प्रदान करने और कृषि उत्पादन के समक्ष विद्यमान बाधाओं को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया था। हालांकि इन उद्देश्यों को प्राप्त करने में भूमि सुधार केवल आंशिक रूप से ही सफल रहे हैं। इसके प्रमुख कारणों में से एक प्रतिबंधात्मक काश्तकारी है, यानी टेनेंसी जो कानून रहे हैं जिनसे जिन्होंने भूमि की पट्टेदारी यानी लीजिंग और प्रणाली को अनौपचारिक अनौपचारिक असुरक्षित और कुशल बनाने हेतु बाध्य किया है। आय के बढ़ते स्तर के साथ कृषि भूमि की कीमतों में भी वृद्धि हो रही है, जिसके परिणामस्वरूप भूमिहीन और कृषि मजदूर और लघु यानी सीमांत किसान भूमि का क्रय करने में असमर्थ होते जा रहे हैं। इसने भारत में कृषि के विकास पर प्रतिकूल प्रभाव डाला है, ठीक है। तो ये हमारे मतलब उसके चैलेंजेस जो हमको बता रहे हैं। और उपयुक्त परिस्थितियों के आलोक में अगर हम बात करें तो जो भूमि में पट्टेदारी कानून की आवश्यकता है जो निम्नलिखित तरीकों से लाभकारी होगा। तो इसमें काश्तकारी को कार्यबल की सुरक्षा प्रदान करना, ठीक है, या सफल उत्पादक काश्तकारी को जो कृषि भूमि संसाधनों में निवेश करने और उनका संरक्षण करने हेतु प्रोत्साहित करेगा, जिससे भूमि उत्पादक और, और भूमि उत्पादकता और लाभप्रदता में वृद्धि होगी, मतलब लाभ में वृद्धि होगी और काश्तकारों को विनिमय योजनाओं का लाभ प्रदान होगा। ज्ञातव्य कि कानूनी दस्तावेज संस्थागत ऋण तक पहुंच की सुविधा प्रदान कर सकते हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त इसमें वास्तविक कृषकों को विभिन्न योजनाओं का लाभ प्रदान करना संभव हो सकेगा और जैसे कि उर्वरक सब्सिडी है, फसल बीमा है, आपदा राहत है आदि के लिए प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण मतलब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, इसका भी लाभ इनको प्राप्त होगा, ठीक है। भूमि स्वामी की सुरक्षा होगी, इसमें कैसे सुरक्षा होगी, तो इसमें कानूनी प्रतिबंधों के कारण भूमि स्वामियों को यह भय बना रहता है कि यदि वे भूमि के पट्टे पर देते हैं तो उनके भूमि स्वामित्व अधिकार समाप्त हो जाएंगे, इसलिए वे अपनी भूमि की को परती रखते हैं। अतः इन कानूनों के माध्यम से इन समस्याओं का समाधान करने में सहायता मिलेगी। और विवाद समाधान, जैसे कोई विवाद हो जाता है तो एक कानूनी ढांचा भूस्वामियों के साथ साथ काश्तकारों को भी संघर्ष समाधान के लिए सुरक्षित कानूनी व्यवस्था प्रदान करेगा। भूमि जोतों का समेकन, तो इसमें यह परिचालन योग्य भूमि जोतों के समेकन का मार्ग प्रशस्त करेगा जो व्यापक अर्थव्यवस्था का दोहन करने और कृषि आय में वृद्धि करने हेतु आवश्यक है, ठीक है। और कृषि में निजी निवेश को बढ़ावा देना, तो दीर्घकालीन पट्टेदारी व्यवस्था अनुबंध कृषि को सुविधाजनक बनाने और फसल विविधीकरण को बढ़ावा देने तथा कृषि में नवीन तकनीकी और प्रौद्योगिकी की शुरुआत करने और कटाई पश्चात प्रबंधन एवं प्रसंस्करण में निवेश करने आदि में सहायता सहायक सिद्ध होगी। तो ये भी हमारे लिए एक इम्पोर्टेंट सम, मतलब ये है। तो इस प्रकार अगर हम बात करें तो इसलिए कृषि दक्षता, क्षमता, व्यावसायिक विविधीकरण के लिए उपयुक्त भूमि पट्टेदारी कानूनों की अति आवश्यकता है, ठीक है। इस संदर्भ में नीति आयोग द्वारा भूमि पट्टेदारी संबंध का एक मॉडल कानून यानी मॉडल लैंड लीजिंग लॉ भी प्रस्तावित किया गया है, ठीक है। तो ये सरकार ने इनिशिएटिव लिया है ताकि जो है इनको और भी ज़्यादा मतलब इनको सुरक्षित और अच्छा बना सकें, ताकि जिससे ज़्यादा से ज़्यादा हम खेतों से प्रोडक्शन ले सकें, वो भी सतत विकास के आधार पर, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो इसमें कहा गया है कि किसी देश के सकल घरेलू उत्पाद को उस देश के लोगों के कल्याण का सूचक नहीं माना जा सकता, विश्लेषण कीजिए। तो ये जीडीपी के बारे में है, तो जीडीपी की अवधारणा क्या है, जीडीपी होता क्या है एक्चुअली में, तो इसके कल्याण का सूचकांक, ये जीडीपी किसी देश के कल्याण का सूचकांक नहीं होता है। इस पे हमको बताना है कि ये उसके कल्याण का सूचकांक नहीं हो सकता है, क्योंकि जीडीपी तो मतलब पूरा ऑल ओवर प्रोडक्शन होता है, ठीक है। और ये देश में सामाजिक कल्याण के स्तर को चित्रित करने हेतु उपयोग किए जाने वाले कुछ संकेतकों का उदाहरण भी प्रस्तुत करते हुए हमको आंसर कंप्लीट कर देना है, ठीक है। तो इसमें देखो क्या है कि सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी किसी विशिष्ट समयावधि में देश की जो सीमाओं के भीतर उत्पादित सभी तैयार वस्तुओं एवं सेवाओं के कुल मौद्रिक या बाजार मूल्य को संदर्भित करता है। व्यापक मानक के संदर्भ में घरेलू उत्पाद देश के आर्थिक स्वास्थ्य के व्यापक अंकपत्र यानी स्कोर कार्ड के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो ये मतलब जीडीपी जो आपको जो जैसे इंडिया है, ठीक है, इंडिया जो है, इंडिया के जो जितनी बाउंड्री है उसके अंदर जितना भी प्रोडक्ट प्राप्त होता है एक साल में, ठीक है, वो मतलब एक फाइनेंशियल ईयर में, तो उसमें क्या होता है कि जितना प्रोडक्ट होता है उसका जो अंतिम मूल्य होता है उसी को जीडीपी के रूप में संदर्भित किया जाता है, मतलब बोला जाता है उसे। और यह किसी देश के लोगों में जीवन की स्थितियों को चित्रित करने हेतु तो उपयुक्त संकेतक है, क्योंकि इस, इसमें उपभोग और निवेश जैसी कई कारक सम्मिलित होते हैं। हालांकि इसे किसी देश के लोगों के कल्याण के सूचक के रूप में ग्रहण नहीं किया जा सकता, इसलिए इसके निम्नलिखित कारण हैं। क्यों, कौन कौन से कारण हैं कि इसको कल्याण के रूप में नहीं किया जा सकता? तो ये यह आय वितरण में समानता नहीं मापती है। या किसी देश की जीडीपी में वृद्धि हो रही है तो यह आवश्यक नहीं है कि इसके परिणामस्वरूप उसके सामाजिक संकेतकों में भी वृद्धि हो। ऐसा इसलिए क्योंकि जीडीपी में कुछ वृद्धि कुछ व्यक्तियों या फर्मों के माध्यम से केंद्रित हो सकती है, जबकि वास्तव में इसके साथ साथ अन्य व्यक्तियों या फर्मों की आय में गिरावट भी हो सकती है, ठीक है। तो ये हमारा एक कारण हो गया जिसलिए कल्याण के रूप में नहीं जाना जाता। दूसरा है हमारा कि गैर मौद्रिक विनिमय है, नॉन मॉनेटरी एक्सचेंज है, यानी किसी अर्थव्यवस्था में की गई गतिविधियों का आकलन मौद्रिक रूप में नहीं किया जाता है। उदाहरण के लिए अगर हम बात करें तो इसमें घरेलू कार्यों को संलग्न, जो घरेलू कार्यों में जो महिलाएं संलग्न होती इसमें नहीं होता है इसका, और इसके लिए उन्हें किसी भी प्रकार का भुगतान प्राप्त नहीं होता, चूँकि इसमें मुद्रा का विनिमय नहीं होता, अतः इसके योगदान को सामान्यतः जीडीपी में शामिल नहीं किया जाता, जिसके परिणामस्वरूप जीडीपी का वास्तविक मूल्य वास्तविकता से कम आकलन होता है, ठीक है। बाध्यताएँ जो होती हैं मतलब एक्सटर्नल एल I L I Ts जो होती हैं, मतलब जब कोई फर्म या व्यक्ति दूसरे के लिए लाभ या हानि का कारण बनते हैं जिसके लिए उन्हें भुगतान यानी दंडित भी नहीं किया जाता, तो उन्हें बाध्यताएं कहा जाता है। उदाहरण के लिए जीडीपी की गणना करते समय उद्योगों के कारण होने वाले प्रदूषण की कोई गणना नहीं की जाती, इसलिए जब हम जीडीपी की अर्थव्यवस्था के कल्याण के मापन के सूचकांक में ग्रहण करते हैं तो कल्याण का वास्तविकता से अधिक आकलन होने की संभावना होती। वहीं सकारात्मक बाध्यताओं के मामलों में अगर हम बात करें तो सकल घरेलू उत्पाद अर्थव्यवस्था के वास्तविक कल्याण को कम आक कम आकलन करता है, ठीक है। तो और नेक्स्ट है हमारा उत्पादित वस्तुओं के प्रकार, जैसे जीडीपी उन वस्तुओं के प्रकारों का वर्णन नहीं करती है जिनका उत्पादन किया जा रहा है। चूँकि जीडीपी द्वारा किसी अर्थव्यवस्था के भीतर सभी तैयार वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य का समग्रता में मापन किया जाता है, इसलिए इसमें ऐसे उत्पाद भी सम्मिलित होते हैं जिनके सामाजिक कल्याण पर नकारात्मक प्रभाव हो सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे तंबाकू, आयुध आदि के आदि के भीतर विक्रय या उपयोग किए जा उपभोग मतलब उपयोग किए जाते हैं, परंतु ये समग्र सामाजिक कल्याण पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं, तो इनको भी इसमें शामिल नहीं किया गया है, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि ऊपर ये मतलब वर्णित कमियों के आलोक में सामाजिक कल्याण को मापने के लिए अधिक सटीक और विश्वसनीय संकेत विकसित करने के लिए विभिन्न प्रयास किए गए हैं। इन वैकल्पिक तरीकों में मानव सूचकांक यानी एच डी आई, सकल राष्ट्रीय प्रसन्नता सूचकांक और सामाजिक प्रगति सूचकांक इसमें शामिल किया जाता है, ठीक है। तो जीडीपी हमारा सामाजिक कल्याण के लिए अच्छा नहीं माना जाता है, ठीक है, मापक नहीं माना जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें कहा गया है कि मूल्य ह्रास और अवमूल्यन के मध्य अंतर प्रकट करते हुए स्पष्ट कीजिए कि ये किसी देश के विदेशी व्यापार को कैसे प्रभावित करते हैं। तो मूल्य ह्रास क्या होता है, मूल्य ह्रास और अवमूल्यन में क्या मतलब है, मूल्य ह्रास और अवमूल्यन है क्या एक्चुअली में, और मूल्य ह्रास और अवमूल्यन में अंतर क्या होता है, और किसी विदेशी मतलब किसी देश के विदेशी व्यापार पर उनके क्या-क्या प्रभाव पड़ सकते हैं, तो इनके बारे में हमको थोड़ा थोड़ा डिस्कस करना है, मतलब ब्रीफ में डिस्कस कर लेना है। तो इसमें देखो मूल्य ह्रास और अवमूल्यन दोनों ही एक ऐसी आर्थिक स्थिति को प्रदर्शित करते हैं जिसमें किसी अन्य मुद्रा की तुलना में घले घरेलू जो मुद्रा के मूल्य में कमी होती है, जिसके कारण उस मुद्रा की क्रय शक्ति में गिरावट आती है। हालांकि इनके घटित होने के तरीके भिन्न भिन्न होते हैं। मूल्य ह्रास और अवमूल्यन के मध्य निम्नलिखित अंतर होते हैं। तो मतलब ये मतलब ऐसी स्थिति है जो मूल्य ह्रास की, तो दोनों आर्थिक स्थितियों को प्रदर्शित करते हैं और दोनों घरेलू मुद्राओं के मूल्य में कमी करते हैं, ठीक है। तो ये मतलब अब इसमें अंतर क्या क्या है तो ये देख लेते हैं। तो हम ये क्या है कि अंतर हमारा मूल्य ह्रास नम्य विनिमय दर है, यानी फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट है, मतलब लचीली है, मतलब इसका घटता ये घटती बढ़ती प्रणाली में घटित होता है, जिसमें बाजार कारकों के आधार पर देश की मुद्रा का मूल्य निर्धारित होता है। दूसरी ओर अवमूल्यन स्थिर विनिमय दर प्रणाली के साथ संबद्ध होता है। तो देख रहे हैं कि मतलब ये अवमूल्यन है, ये स्थिर विनिमय दर प्रणाली है और ये लचीली विनिमय दर प्रणाली अभी हम लोगों ने जो बात की थी, ठीक है। और मांग और आपूर्ति जैसे बाजार कारकों के कारण घरेलू मुद्रा के मूल्य में कमी यानी मूल्य ह्रास होती है, और जबकि अवमूल्यन केंद्रीय बैंक द्वारा जानबूझकर किसी अन्य मुद्रा के सापेक्ष में घरेलू मुद्रा के मूल्य में की गई कमी को प्रदर्शित करता है। मूल्य ह्रास दैनिक आधार पर होता है, जबकि अवमूल्यन सामान्यतः केंद्रीय बैंक द्वारा समय समय पर किया जाता है, ठीक है। तो ये हमारे अंतर हैं। तो वो एक स्वचालित है लेकिन ये मैनुअल है, हम इसको फंक्शन करती हैं जो बैंक होती सेंट्रल बैंक।
नेक्स्ट है कि हमारा केंद्र जो किसी देश के विदेशी व्यापार पर जो मूल्य ह्रास और अवमूल्यन के प्रभाव होते हैं तो ये कौन-कौन से होते हैं? तो व्यापार घाटे को कम करना, मूल्य ह्रास और अवमूल्यन दोनों के परिणाम स्वरूप आयात महंगे हो जाते हैं, ठीक है, मतलब आयात महंगे हो जाते हैं, इसलिए नागरिकों द्वारा प्रायः आयातित वस्तुओं की कम खरीद की जाती है। दूसरी ओर अंतर्राष्ट्रीय क्रेताओं के लिए निर्यात की जाने वाली जो वस्तुएं अपेक्षाकृत सस्ती हो जाती हैं, परिणाम स्वरूप निर्यात की मांग में वृद्धि होती। इस प्रकार आयात में कमी और निर्यात में वृद्धि के फलस्वरूप न केवल व्यापार घाटे में कमी लाई जा सकती है, बल्कि इसके अधिशेष का भी अधिक सृजन हो सकता है। हालांकि व्यापार घाटे के आसानु आशा आशानुरूप में कमी नहीं हो सकती, कुछ परिस्थितियों में इसमें वृद्धि भी हो सकती है, जैसे कि ऐसी अवस्था वस्तुओं का आयात किया जाता है जिससे कि घरेलू उत्पादों से प्रतिस्थापित करना कठिन हो, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। नेक्स्ट है कि विदेशी निवेश में कमी होगी तो मूल्य ह्रास और अवमूल्यन दोनों ही आर्थिक कमजोरियों के संकेतों के रूप में देखी जाता है, ठीक है, जिसके कारण राष्ट्र की साख के जो समक्ष उत्पन्न संकट हो सकता है या देश की अर्थव्यवस्था के प्रति निवेशकों के विश्वास में कमी करता है, जिसके परिणामस्वरूप विदेशी निवेशक में कमी कमी हो सकती है। हालांकि यह घटित आयात और उच्च निर्यात मांगों के कारण घरेलू उत्पादों के समग्र मांग में वृद्धि होती है, अर्थात वृद्धि होती है तथा अर्थव्यवस्था में उच्च मुद्रास्फीति और इसके उच्च उच्च जो ब्याज दर की स्थिति उत्पन्न होती है तो इसके परिणामस्वरूप विदेशी विदेशी निवेश में भी वृद्धि हो सकती है। तो इसमें दोनों स्थितियां बन सकती हैं, ये डिपेंड करता है कि आ, मतलब उस समय की स्थितियां क्या हैं, ठीक है। वैश्विक बाज़ारों में स्थिरता, तो व्यापारिक भागीदारी जो व्यापारिक भागीदारों के लिए यह चिंता का विषय हो सकता है, क्योंकि यह उनके निर्यात उद्योगों पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है और साथ ही पड़ोसी देश अपने व्यापारिक साझेदार के अवमूल्यन के प्रभाव से बचने हैं तो अपनी मुद्राओं की का भी मूल्य का भी अवमूल्यन कर सकते हैं। इस प्रकार प्रतिस्पर्धी मूल्य अवमूल्यन के कारण वैश्विक वित्तीय बाजारों में अस्थिरता उत्पन्न हो जाती है, जिसके परिणामस्वरूप अधिक आर्थिक कठिनाइयों और अधिक गहन आर्थिक जो कठिनाइयाँ और अधिक गहन हो जाती हैं, ठीक है। तो एक मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था अवमूल्यन का प्रयोग तर्कसंगत आधारों पर किया जाना चाहिए, जबकि मूल्य ह्रास के नकारात्मक प्रभावों का समाधान निर्यात प्रतिस्पर्धा में सुधार करके आपूर्ति श्रृंखला की दक्षता को बढ़ाकर तथा सरकार को अग्र सक्रिय नीतियों जैसे कि दीर्घकालिक उपायों पर ध्यान केंद्रित करके किया जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार ये अवमूल्यन और मूल्य ह्रास के बारे में हमने देखा, ये इतना अच्छा इसमें एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है।
नेक्स्ट है कि अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था में बैंकिंग प्रणाली द्वारा साख सृजन की क्रियाविधि को स्पष्ट कीजिए। ऐसे कौन से कारक हैं जो इस तरह के साख सृजित को सीमित करते हैं? तो साख सृजन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है कि मतलब होता क्या है ये साख सृजन, ठीक है, और साख सृजन के निर्धारण में संबंध महत्वपूर्ण कारक कौन कौन से हैं और इसकी जो प्रक्रिया क्या है, ठीक है, ये साख सृजन की प्रक्रिया क्या है, कैसे प्रोसेस होता है इसका, और बैंकों द्वारा किए जाने वाले साख सृजन को सीमित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम लोगों ने चार पार्टों में डिवाइड कर रखा है। इसमें थोड़ा थोड़ा मतलब ब्रीफ में हर हर एक पॉइंट को हमको डिस्कस करना है, ठीक है। तो इसमें अगर हम बात करें साख सृजन की, तो इसमें साख सृजन जो बैंकों द्वारा जमाओं का निर्माण करके जो ऋणों और अग्रिमों में वृद्धि की क्षमता को संदर्भित करता है। वाणिज्य बैंक ऋण प्रदान करके प्रतिभूतियों की खरीद करके साख सृजन करते हैं और व्यक्तियों और व्यवसायों को प्रदत्त की जाने वाली ऋण की राशि इन बैंकों द्वारा धारित जनता की जमा राशि से प्राप्त होती है। बैंकों के लिए अनिवार्य है कि वे इन जमा राशियों के एक निश्चित भाग को जमाकर्ताओं की नगद संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति आरक्षित रखें और सार्वजनिक जमाओं के केवल शेष भाग को ही ऋण के रूप में दें, ठीक है। तो ये मतलब साख सृजित किया जाता है इसके द्वारा। साख सृजन की क्रियाविधि क्या है कि मतलब क्या प्रोसेस हो सकता है। तो मान लीजिए कि बैंक एक्स का ग्राहक ग्राहक इस बैंक में एक हज़ार रुपये जमा करता है, ठीक है, और बैंक एक्स ट्वेंटी परसेंट का नगद भंडार आरक्षित करती है तो दो सौ रुपये ये आरक्षित रखता है और शेष धनराशि अर्थात आठ सौ रुपये का उपयोग अपने किसी ग्रहण ग्राहक को ऋण प्रदान करने हेतु करता है। बैंक एक्स से प्राप्त इस राशि का उपयोग उधारकर्ता किसी व्यापारी से वस्तुओं की खरीद में करता है और बैंक एक्स पर चेक जारी करके भुगतान करता है। मान लीजिए कि इस व्यापारी का बैंक वाई में खाता है, आठ सौ रुपये के इस चेक को बैंक एक्स से एकत्र किए जाने के लिए बैंक वाई में जमा करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार जो है आठ सौ रुपये एक्स और वाई में स्थानांतरित किए जाएंगे। बैंक वाई में भी बीस प्रतिशत अर्थात एक सौ साठ रुपये आरक्षित रखता है तो उसके पास छः सौ चालीस रुपये की शेष धनराशि बच जाती है, ठीक है। तो यह जो यह क्रिया है अन्य ग्राहकों को ऋण के रूप में प्रदान मतलब रूप में दे देता है। इस प्रकार ये ये इस प्रकार के एक या अन्य एक अन्य लेन देन में बैंक जेड के पास पाँच सौ बारह रुपये ऋण शेष है तो बच जाएंगे। इस प्रकार एक हज़ार की प्रारंभिक जमा राशि के परिणामस्वरूप तीन बैंकों द्वारा तब उनतीस सौ बावन रुपये की जमा राशि का सृजन किया गया, ठीक है। इस प्रकार अगर हम संपूर्ण बैंकिंग प्रणाली जो संपूर्ण बैंकिंग प्रणाली नई जमाओं के निर्माण करने में सक्षम होगी, इस प्रक्रिया के माध्यम से साख सृजन होता है। तो बैंकिंग बैंक की साख सृजन प्रक्रिया इस अवधारणा पर आधारित होती है कि किसी भी समय, किसी भी समयांतराल के दौरान इसके ग्राहकों में से केवल कुछ को वास्तव में नकद की आवश्यकता होती। इसके अतिरिक्त बैंक मानता है कि इनके, इसके सभी ग्राहक एक ही समय बिंदु पर एक ही मतलब जो बैंक मानता है कि इनके सभी ग्राहक एक ही समय बिंदु पर अपनी जमा राशि के विरुद्ध नकदी की मांग नहीं करेंगे। उनको ये आ, मतलब ये एज्यूम किया जाता है, एजम्पशन किया जाता है, ठीक है। तो साख सृजन को सीमित करने वाला कारक कौन है? तो वाणिज्य बैंकों के पास लोगों की जमाओं के रूप में नकदी की मात्रा जितनी अधिक होगी उतना ही अधिक साख सृजन होगा। अतः उपलब्ध जमा राशि की कम मात्रा साख सृजन को सीमित करती है, ठीक है। नगद आरक्षित अनुपात साख सृजन को प्रभावित करता है। अनु अनुपात जितना जितना कम होता है साख सृजन की क्षमता उतनी ही अधिक होती है। साख सृजन की प्रक्रिया तभी तक आरंभ तभी आरंभ होती है जब उधारकर्ता ऋण प्रयोजनों के लिए बैंक से मांग करते हैं। इसलिए विश्वसनीयता उधारकर्ताओं की संख्या और साख सृजन को प्रभावित करती है। एक वाणिज्यिक बैंक स्वीकृत प्रतिभूतियों के विरुद्ध ऋण प्रदान करता है, साथ ही प्रतिभूतियों का मूल्य मूल्य ऋण की राशि के बराबर होना चाहिए। यहाँ तक कि यदि बैंक के पास साख सृजन करने के लिए एक व्यापक नगद उधार है तो भी वह स्वीकार्य प्रतिभूति प्राप्त न होने पर उधार नहीं देगा, ठीक है। तो ये भी एक है फैक्टर, ये भी एक सीमित करता है उसको, ठीक है। और साख सृजन प्रक्रिया अतिरिक्त आरक्षित निधि यानी मुद्रा अपवाह के रूप में नकदी की निकासी को प्रभावित, नकदी की निकासी से प्रभावित हो सकती है। मुद्रास्फीति, मंदी और बैंकों की व्यापक व्यवसायिक स्थितियों स्थितियाँ भी साख सृजन की प्रक्रिया को प्रभावित कर सकती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार ये मतलब इसके कारक हैं जो इसको प्रभावित कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। तो इसमें कहा गया है कि एक रेखा चित्र की सहायता से सरल अर्थव्यवस्था के आय के वर्तुल प्रवाह यानी सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम को स्पष्ट कीजिए। तो आय का वर्तुल प्रवाह है क्या, जो ये फ्लो ऑफ सर्कुलेशन है, है क्या एक्चुअली में, ठीक है। इसके माध्यम से आय के प्रवाह जो फ्लो ऑफ सर्कुलेशन के कौन-कौन से चरण है, ठीक है। और इसमें जो ये सहायता जो रेखा चित्र की सहायता से जो सरल अर्थव्यवस्था के आय के वर्तुल प्रवाह की अवधारणा की विस्तृत व्याख्या कीजिए और ठीक है। तो इसको हमको पूरा हमको जो फ्लो ऑफ सर्कुलेशन है इसको बताना है। तो इसमें आय का वर्तुल जो प्रवाह एक आर्थिक मॉडल है जो किसी अर्थव्यवस्था में विभिन्न अभिकर्ताओं के मध्य होने वाले आदान प्रदान और आदान प्रदान को मुद्रा और सेवाओं आदि के प्रवाह के रूप में दर्शाता है। यह जो यह मूल रूप से दर्शाता है कि धन, धनात्मक कारक सेवाएँ उत्पादों के, उत्पादों से उपभोक्ता की ओर हैं तथा पुनः एक अंतरहीन में जो अंतरहीन लूप में किस प्रकार प्रवाहित होती हैं। तो पुनः ये बताती हैं ये चीज़ें। तो आय के वर्तुल प्रवाह के चरण कौन कौन से हैं? तो इसका उत्पादन चरण होता है, ठीक है, एक आय चरण होता है, एक व्यय चरण होता है। तो इसमें फर्मों, कारकों और सेवाओं को भूमि और श्रम, पूंजी और उद्यमशीलता की सहायता से वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करती है। आय चरण में इन फर्मों से परिवारों को होने वाली आय यानी किराया, मजदूरी, ब्याज और लाभ का प्रवाह सम्मिलित होता है, ठीक है। और व्यय चरण में उत्पादन के कारकों द्वारा प्राप्त आय फर्मों द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं पर व्यय किया जाता है, जितना उसको किया जाता है। तो इसमें देखो production phase generation of income होता है, ठीक है, और इनकम फ़ेज़ होता है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम होता है, और एक्सपेंडिचर फ़ेज़ होता है, डिस डिस डिस्पोजिशन ऑफ इनकम होता है, ठीक है। तो ये different five of circular flow of income होती है, ठीक है। तो एक सरल अर्थव्यवस्था में आय का जो वर्तुल प्रवाह है, तो अगर हम इसकी बात करें तो इसमें एक सरल अर्थव्यवस्था में केवल दो क्षेत्रक ही होते हैं, अर्थात परिवार और फर्म, तथा परिवार द्वारा कोई सरकारी बाह्य व्यापार या कोई बचत नहीं की जाती। इस प्रकार घरेलू व्यय के अन्य सभी चैनलों अर्थात कर या वस्तुओं का आयात बंद हो जाता है। परिणाम स्वरूप वे केवल घरेलू फर्मों द्वारा उत्पादित उन वस्तुओं और सेवाओं पर अपनी आय खर्च कर सकते हैं जिनके उत्पादन में उन्होंने स्वयं सहायता प्रदान की है। अतः परिवार द्वारा कुल उपभोग अर्थव्यवस्था में फर्म द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का कुल व्यय के समान होता है, ठीक है। और इस प्रकार अर्थव्यवस्था की संपूर्ण आय उत्पादकत्व फर्मों को बिक्री राजस्व के रूप में पुनः प्राप्त किया जा सकता है और कोई रिसाव नहीं होता है, मतलब कोई भी लीकेज इसमें देखने को नहीं मिलेगा। तो आगामी अवधि में फर फर्में जो होती हैं वो पुनः वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करेंगी और उत्पादन के कारकों अर्थात परिवार को पारिश्रमिक का भुगतान करेंगे, जिनका उपयोग एक बार पुनः वस्तुओं और सेवाओं को खरीदने के लिए किया जाएगा। इसलिए प्रत्येक वर्ष अर्थव्यवस्था की कुल आय दो क्षेत्र को यथा फर्मों और परिवार के माध्यम से वर्तुल रूप से गतिमान होती रहती है, ठीक है। तो इसका सर्कुलेशन आपको देखने को मिलता है। तो ये देखो, ये spending of goods and services हैं, एक हाउसेस हो गया, एक फर्म्स हो गया, तो फैक्टर ऑफ पेमेंट हो गया और फैक्टर ऑफ सर्विसेज हो गई। तो ये हम लोगों ने ग्राफ के द्वारा इसको समझ लिया। हालाँकि उपयुक्त उदाहरण एक सरलीकृत मॉडल है जो वास्तविक अर्थव्यवस्था का विस्तार से वर्णन नहीं करता है। उदाहरण के लिए वास्तविक अर्थव्यवस्था में परिवार बचत करते हैं जिसमें इसमें सरकार सम्मिलित होती है, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय व्यापार आदि भी सम्मिलित होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार ये हम लोगों ने आंसर देख लिया।
नेक्स्ट नेक्स्ट आंसर हम लोग कल करेंगे, ठीक है। नाइन तक हो गए हैं, टेन वाला कल ये टेन तक बचे हुए हैं, ये टेन सारे हम अगले वीडियो में सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।